आज जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाला हूँ वो काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। आपको इस मूवी के बारे में जान के बहुत मज़ा आने वाला है। तो मूवी की स्टार्टिंग होती है एक कपल से जो कि एक नए अपार्टमेंट में शिफ्ट हुए रहते हैं और जब उस अपार्टमेंट में वो अपने सामान इधर उधर फिक्स कर रहे होते हैं तभी रॉब का नज़र एक फ्रिज के ऊपर पड़ता है जो कि थोड़ा सा अजीब सा फ्रिज था क्योंकि उसका जो कंप्रेसर था वो फ्रिज के बाहर था और इस चीज़ को देख के रॉब काफ़ी ज़्यादा हैरान रहता है और अपने और फिर उसकी गर्लफ्रेंड कहती है कि तुम इतना research करना बंद करो। फिर वो उसको वाइन पीने के लिए बुलाती है। फिर रॉब बोलती क्या सिर्फ वाइन वाइन को आइस क्यूब के बिना कैसे पिया जा सकता है? फिर जब वो फ्रीजर को खोलता है तो उसके अंदर बहुत सारे आइस भरे हुए रहते हैं। तो फिर वो कहता है कि चलो हमें क्या इससे लेना देना, हमें तो आइस क्यूब से मतलब है। फिर वो आइस क्यूब निकालता है और अपने वाइन में डालता है, बट वो जैसे ही वाइन पीने को होता है तो उसे आइस क्यूब के अंदर एक अजीब सी चीज़ दिखाई देने को मिलती है। फिर वो अपने गर्लफ्रेंड से पूछती है, यानी कि फिर वो गिल से बोलती है कि देखो यार आइस क्यूब के अंदर कुछ है। फिर जब वो मैग्नीफाइंग ग्लास से गौर से उसे देखने लगता है तो उसके अंदर से एक छोटा सा मैमथ निकलता है। फिर गिल बोलती है कि ये कोई टॉय होगा लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है वो एकदम रियलिस्टिक सा लग रहा है। फिर वो गिल और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है, फ्रीजर को खोलती है कि ताकि उसके अंदर कोई और भी टॉय ना मिल जाए। जब वो फ्रिज को खोलती है और उसके अंदर से बर्फ को हटाती है तो फिर उसके अंदर का जो नज़ारा था वो काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग था। फिर गिल काफ़ी ज़्यादा शॉक होने के बाद रॉब को बुलाती है कि हे रॉब तुम इधर आओ, फ्रिज के अंदर कुछ स्पेशल चीज़ें हैं। फिर रॉब अंदर जाके झांकने लगता है और वो नज़ारा देख के वो भी शॉक हो जाता है क्योंकि उसके अंदर एक छोटी सी दुनिया थी, इंसान रह रहे थे उसके अंदर और उसके अंदर का जो टाइमिंग था वो काफ़ी ज़्यादा तेज था, यानी कि हम लोगों का एक सेकेंड और उन लोगों का पूरा लाइफ साइकिल के बराबर था। फिर रॉब उस मेहमत को लेके अपने गमले के अंदर दबा देता है। फिर कुछ देर बाद जैसे ही वो फ्रीजर के अंदर फिर से झांकते हैं तो उसका सिचुएशन अब काफ़ी ज़्यादा बदल गया था। उसके अंदर अब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रहा था, चीज़ें काफ़ी जल्दी बदल रही थी और ये चीज़ें देख के वो दोनों काफ़ी ज़्यादा शॉक हो रहे थे। और रॉब बोलता है कि सिर्फ दस मिनट में ये सिटी गाँव था, अब इतना ज़्यादा डेवलप कैसे हो गया और इसके अंदर की जो बिल्डिंगें होती है एक एक सेकंड में बनकर तैयार हो जाती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा फास्ट है उसके अंदर की दुनिया। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से फिर वो धीरे धीरे मॉडर्न ज़माने वाले दुनिया में बदल जाता है और टाइम के साथ साथ जो बिल्डिंगों की हाइट है वो बिल्कुल गगनचुंबी इमारतें बनती जाती है। बात यह है कि फ्रिज के अंदर की जो दुनिया है वो भी नॉर्मली चल रही होती है क्योंकि उसमें दो इंसानों को दिखाया जाता है जो कि आपस में बात कर रहे होते हैं और वहां से वो रॉब और गिल को भी देखते हैं और बोलते हैं कि ये दोनों हमें काफ़ी सालों से देख रहे हैं और हिल भी नहीं रहे हैं। तो फिर उसमें से एक बंदा बोलता है कि यार ये जो लड़की है इसके दांत में एक ब्रोकली फंसी हुई है जो कि काफ़ी ज़्यादा गंदा लग रहा है। इससे हमें ये पता चल रहा है कि रॉब तो अपने टाइम के हिसाब से काफ़ी तेज है बट इन लोगों के हिसाब से वो एकदम स्टेशनरी है। और उस फ्रीजर के अंदर का जो टाइम था अब तक तो हमारे पीछे ही था बट अभी जो टाइम आने वाला था वो हमारा फ्यूचर होने वाला था। तो इस चीज़ को रॉब काफ़ी ज़्यादा गौर से देखने की कोशिश करता है बट उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें गड़बड़ होने लगती है, यानी कि एक न्यूक्लियर ब्लास्ट होता है और उसकी रोशनी इतनी ज़्यादा तेज थी कि रॉब का जो फेस था वो भी लाल हो गया था, जिसके कारण रॉब फ्रीजर से नीचे गिर जाता है और उसका चेहरा भी बहुत ही ज़्यादा लाल हो चुका था, जिसका मतलब ये था कि फ्यूचर में इंसानों के बीच में भी एक न्यूक्लियर वॉर होने वाला है, जिससे कि इंसानों का नामो निशान मिट जाएगा, शायद कुछ इंसान बच जाए। फिर वो दोनों आपस में बात कर रहे होते हैं कि छोड़ो ना, हमें क्या करना है, चलो ना खा लेते हैं कुछ। फिर वो ब्रेड खा रहे होते हैं, पिज्ज़ा खा रहे होते हैं। उसके बाद और अब वो एक घंटे के बाद खोल रहे होते हैं, इसका मतलब उसके अंदर तो कई हज़ारों साल बीत चुका है। और एक चीज़ देख के वो काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं कि उस न्यूक्लियर वॉर में कुछ इंसान बच गए होंगे जो कि इस दुनिया को फिर से रिक्रिएट कर दिए हैं। और ये जो दुनिया था हाईटेक दुनिया था, इसमें कार बसेस सब कुछ उड़ रही होती है। और उस दुनिया में एक पिरामिड शेप का एक बिल्डिंग भी रहता है जिसके अंदर मेरे ख्याल से सारे लोग जाके रहते हैं और वही एनर्जी का सोर्स भी है। और इसी बिल्डिंग के आसपास कई सारे ब्रिजेस भी थे और उसी वेन्स के थ्रू सारे लोग उस बिल्डिंग के अंदर जाते हैं। अचानक से वहाँ पे एक पावर क्रिएट होता है और जितने भी लोग थे उस पावर में बदल जाते हैं। और फिर वो पिरामिड आसपास में जितनी भी चीजें होती है उसको निगलने लगता है एक ब्लैक होल की तरह। आई थिंक वो एक ब्लैक होल ही बन गया था। और उस ब्लैक होल अचानक से बिल्कुल फट जाता है और, और फिर कुछ देर बाद एक बिग बैंग होता है जिसके कारण गिल और रॉब के आसपास भी काफ़ी सारे रोशनियां फैल जाती है, जिसे देख के वो लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और एक्साइटेड भी रहते हैं। फिर वो रोशनी धीरे धीरे उस फ्रीजर के अंदर जाने लगते हैं और उसके अंदर बिल्कुल ब्लैक हो जाता है, कुछ भी नहीं रहता है। फिर रॉब और गिल आपस में बात कर रहे होते हैं कि क्या ये दुनिया फिर से रिक्रिएट होगी। फिर गिल कहती है कि पता नहीं, वो तो वक्त ही बताएगा। फिर वो सोने से पहले फ्रिज का वायर खोल के रख देते हैं। फिर अगले सुबह फिर से वो उस फ्रिज को खोलते हैं ये देखने के लिए कि उसके अंदर क्या कुछ हुआ है कि नहीं। और जब वो सुबह फ्रीजर को खोलते हैं तो ये देख के वो काफ़ी ज़्यादा शौक होते हैं कि उसके अंदर एक नया दुनिया क्रिएट हो चुका है और ये दुनिया बहुत टाइम पहले का था जिस टाइम डायनासोर थे। और वहाँ पे एप्स भी होते हैं, यानी कि इंसानों का पूर्वज जो कि डायनासोरों को मार के खा रहे होते हैं, लेकिन बड़े डायनासोर्स उन छोटे छोटे एप्स को मार के खा जाते हैं। और ये तो सबको पता है कि एप्स ही आगे जाके इंसानों में बदल जाता है और और फिर धीरे धीरे वहाँ पे एक आइस एज आती है, फिर पूरी दुनिया बर्फ से ढक जाती है, उसके बाद मिडल एज आती है, फिर इंसान अपने घरों को बनाने लगता है, ग्रुप में रहने लगता है, फिर वहाँ पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आता है, फिर वही साइकिल दोबारा चलता रहता है। ये मूवी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो एक बार इस मूवी को ट्राई जरूर देना और देखना जरूर, बहुत मजा आने वाला है।